Aadhar card se loan kaise le। दोस्तों, अगर आप aadhar card se loan लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको aadhar card se loan kaise लेना है, तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। जैसे कि सबसे पहले आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है मुझे मैंने यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई किया था और मुझे यहाँ पर चालीस हज़ार रुपये का लोन मिला है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है dear customer your account number, यहाँ पर मेरा अकाउंट नंबर है और यहाँ पर बताया गया है has a credit by transfer of R S forty thousand यानी कि चालीस हज़ार रुपये पच्चीस दो दो हज़ार तेईस यानी कि आज के डेट पर डायरेक्ट मेरे बैंक पर यह अमाउंट ट्रांसफर किया गया है, जो कि आप लाइव यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो क्या आप बिना पैन कार्ड के सिर्फ और सिर्फ aadhar card se loan ले सकते हैं? और अगर आप aadhar card se loan ले सकते हैं तो कैसे आपको बिना पैन कार्ड की मदद से aadhar card se loan लेना है वो मैं आपको इस वीडियो में लाइव बताने वाला हूं कि कैसे आपको aadhar card se loan के लिए अप्लाई करना है और लोन लेना है। तो वीडियो को आपको पूरा देखना है, वीडियो में आपको सही जानकारी मिलेगा, तो वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर जो है एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। सबसे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि कैसे आपको aadhar card se loan के लिए अप्लाई करना है। उसके बाद वीडियो के एंड में मैं आपको एप्लीकेशन का नाम बता दूंगा कि इस एप्लीकेशन का नाम क्या है, ठीक है। देखिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट योर लैंग्वेज का। इस पर क्लिक करके आप अपना लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे जिसमें आपको बेस्ट लगे और उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा कंटिन्यू का। कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा take me to sign in register का। आपको simply take me to sign in register के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करेंगे आप यहाँ पर जो है नेक्स्ट पेज पर आएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा I am new to branch, ठीक है। आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपना कंट्री सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रजिस्टर विथ फोन नंबर का। रजिस्टर विथ फोन नंबर के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक अकाउंट क्रिएट करना है, तो इसके लिए आपको मोबाइल नंबर डाल देना है और रजिस्टर न्यू अकाउंट के ऊपर आपको नीचे क्लिक करना है। मोबाइल नंबर डाल के रजिस्टर न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आपको सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डाल देना है। अब आप ओटीपी सबमिट कर देंगे। अब आप एप्लीकेशन के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सबसे पहले एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का। अप्लाई नाउ के ऊपर आप यहाँ पर सबसे पहले क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर बताया गया है कि इस एप्लीकेशन से आप पचास हजार रुपये तक का पर्सनल लोन ले सकते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन का। स्टार्ट योर लोन एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड वेट करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अलाउ एक्सेस का। अलाउ एक्सेस के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वाइल यूजिंग द ऐप का ऊपर में ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। अलाउ के ऑप्शन पर आप दो बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा आइडेंटिटी टाइप का, ठीक है। आइडेंटिटी टाइप के ऊपर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद, बाद आपके पास जो भी आइडेंटिटी टाइप है, जैसे कि आपके पास आधार कार्ड है और या तो वोटर आईडी कार्ड है, तो आपके पास अगर आधार कार्ड है तो आप यहाँ पर आधार कार्ड के ऊपर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप आधार कार्ड के ऊपर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि आप आधार कार्ड का एक फोटो अपलोड करेंगे, दोनों साइड का, फ्रंट साइड का, बैक साइड का, और एक सेल्फी अपलोड करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वाइल यूजिंग द ऐप का, आपको simply while using the app पे आपको क्लिक करना है। अब आप क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर आपका जो बैक कैमरा है वो ओपन होकर आ चुका है, जो कि आप लाइव देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपके पास आधार कार्ड है, ठीक है, आधार कार्ड को आपको यहाँ पर जो है फोटो अपलोड करना है, यानी कि आपको यहाँ पर देख पा रहे होंगे बैक कैमरा ओपन हो गया है। आधार कार्ड का फोटो आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है, दोनों साइड का, बैक साइड का, फ्रंट साइड का, और उसके बाद एक सेल्फी आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो यहाँ पर मैं ये प्रोसेस कंप्लीट कर लेता हूँ पहले। अब देखिए यहाँ पर आप जो है आधार कार्ड और जो है अपना एक सेल्फी अपलोड कर देंगे। यहाँ पर आपका लोन अमाउंट अप्रूव्ड होके आ जाएगा, ऑफर आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो मैंने यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करा था उसमें मुझे पंद्रह सौ रुपये का लोन अप्रूव्ड किया गया है। इकतीस दिनों के लिए मैं लोन को ले सकता हूँ। अगर मैं पंद्रह सौ रुपये का लोन लेता हूँ तो मुझे लोन अमाउंट चुकाना होगा पंद्रह सौ पैंतालीस रुपये, यानी कि यहाँ पर पंद्रह सौ रुपये के लोन में पंद्रह सौ पैंतालीस रुपये टोटल अमाउंट रिपेमेंट करना होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको और एक ऑप्शन मिलता है प्रोसेसिंग और जीएसटी। यहाँ पर जो है पंद्रह सौ रुपये के लोन में एक सौ बावन रुपया काटा जाएगा। अमाउंट जो ट्रांसफर किया जाएगा वो किया जाएगा तेरह सौ अड़चालीस रुपये और जो मुझे टोटल चुकाना होगा वो चुकाना होगा पंद्रह सौ पैंतालीस रुपये। अब आपको लोन को लेना है तो इसके लिए आपको यहाँ पर नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। अब आप सारा कुछ कंप्लीट कर लेंगे। अब आप यहाँ पर डिपॉजिट वाले पेज पर आ जाएंगे। अब आपको देखिए एक ऑप्शन मिलेगा आप किस बैंक में पैसे को लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन मिलेगा सिलेक्ट बैंक का। इस पर क्लिक करके आप अपना बैंक का नाम और अकाउंट नंबर डाल के यहाँ पर लोन के अमाउंट को बैंक में ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मुझे यहाँ पर तेरह सौ अड़चालीस रुपया बैंक में ट्रांसफर किया जाएगा। मैंने यहाँ पर बैंक भी सिलेक्ट कर लिया है। बैंक को सिलेक्ट करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पर अप्लाई का, जो आप देख पा रहे होंगे नीचे अप्लाई पे क्लिक करेंगे, आपका लोन अप्रूव्ड होकर सीधे आपके बैंक में ट्रांसफर किया जाएगा। अब बात आती है कि यहाँ पर बिना पैन कार्ड के आधार कार्ड से लोन ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं। देखिए इसका आंसर है नहीं। अब मैंने वीडियो क्यों बनाया है और किस लिए मैंने वीडियो को लॉन्ग किया है, लंबा किया है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि क्या इसका रीजन है, ठीक है। यहाँ से अगर आप इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो पैन कार्ड मैंडेटरी है, पैन कार्ड आपको देना ही होगा, पैन कार्ड नंबर वगैरह आपको डालना होगा, तभी आपको यहाँ से लोन मिलेगा। यहाँ पर आप बैंक को सिलेक्ट करके लोन को तो अमाउंट को बैंक में ले सकते हैं, लेकिन आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास जो है सिविल स्कोर ठीक नहीं है, आपका पैन कार्ड है लेकिन आपको कहीं से भी एप्लीकेशन, किसी भी एप्लीकेशन से जो है लोन नहीं मिल रहा है, और अगर आप लोन लेना चाहते हैं, यानी कि आपका सिविल स्कोर ठीक नहीं है और बिना सिविल स्कोर के आप लोन लेना चाहते हैं, तो मैं आपको कुछ जो है एक दो एप्लीकेशन बता देता हूं जहां से आप बिना सिविल स्कोर के, यानी कि अगर आपका सिविल स्कोर ठीक नहीं है तो भी आप पर्सनल लोन ले सकते हैं और पर्सनल लोन आप डायरेक्टली बैंक में भी ले सकते हैं। तो कौन सा वो एप्लीकेशन है चलिए मैं आपको बता देता हूं।
तो इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर पर आना है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने जो आपको एप्लीकेशन का नाम मतलब जो एप्लीकेशन जो मैंने आपको प्रोसेस दिखाया था वो दिखाया था ब्रांच पर्सनल लोन एप्लीकेशन से। देखिए यहाँ पर अगर आप देखें तो इसमें आपका जो है पैन कार्ड मैंडेटरी है। पैन कार्ड अगर आपके पास है तो आपको पचास हज़ार रुपये तक का पर्सनल लोन मिल जाएगा। लेकिन आपका अगर सिविल स्कोर ठीक नहीं है तो भी आपको यहाँ से लोन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर सिविल स्कोर चेक नहीं किया जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। सिर्फ यहाँ पर जो है आपको पैन कार्ड और aadhar card देना ही होगा। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप पैन कार्ड बिना पैन कार्ड के लोन नहीं ले सकते, जैसे कि आप यहाँ पर टोटली यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। पैन कार्ड मैंडेटरी है, लेकिन आपका सिविल स्कोर ठीक नहीं है तो भी आप ब्रांच पर्सनल लोन एप्लीकेशन से जो मैंने आपको प्रोसेस बताया है उस प्रोसेस से आप लोन ले सकते हैं, ठीक है। सेकंड मैं आपको और एक एप्लीकेशन बता देता हूं। उसके अलावा यहाँ पर जो दूसरा एप्लीकेशन है उसका नाम है M pocket instant loan application. यहाँ से भी आप पर्सनल लोन ले सकते हैं। अगर आपका सिविल स्कोर ठीक नहीं है तो भी आप इस एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। तो अगर आपके पास जो है बिना सिविल स्कोर, अगर आपका सिविल स्कोर ठीक नहीं है और अगर आप पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो पहला मैंने आपको बताया है ब्रांच पर्सनल लोन एप्लीकेशन और दूसरा जो मैंने आपको बताया है वो है M pocket instant loan application. दोनों से आप लोन के लिए ट्राई कर सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट जो है इन एप्लीकेशन से लोन मिल जाएगा। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।